दोस्तों आज हम बात करेंगे शलगम की, और शलगम जो है प्रकृति की दी हुई एक ऐसी अद्भुत औषधि है जिसका बखान ayurveda में बहुत विस्तार से किया गया है। आपको मैं बता दूं कि जो शलगम होता है ये चुकंदर से भी कहीं ज्यादा फायदेमंद होता है। क्या क्या फायदे इसके आपको मिलेंगे और कैसे कैसे मिलेंगे, सारी बातें बता रहा हूं मैं वीडियो में, पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। एक तो जो शलगम होता है इसमें विटामिन के भरपूर होता है, हाईएस्ट विटामिन के वाली चीजों में माना जाता है इसको। और ये क्या करता है, आपके जो ब्लॉक, आजकल जो ब्लॉकेज हो जाते हैं, नसों में ब्लॉक हो जाते हैं, हार्ट की नसों में ब्लॉकेज हो जाते हैं जिसके कारण से हार्ट अटैक तक आ जाते हैं, तो उस ब्लॉकेज को ये दूर करता है शलगम, क्योंकि इसमें विटामिन के खूब भरपूर मात्रा में होता है। जितना हमको रोज चाहिए होता है विटामिन के, उससे कहीं ज्यादा साढ़े तीन सौ परसेंट होता है इसमें। तो आपकी ब्लॉकेज को खत्म करता है। आजकल ब्लॉकेज की समस्या बहुत है, क्लॉटिंग की समस्या बहुत होने लग गई है, खून का थक्का जम जाता है, उससे कई बीमारियां हो जाती हैं, ब्रेन में जम जाता है या आपके हार्ट की नलियों में जम जाता है, उससे हार्ट अटैक आ जाता है। तो क्लॉटिंग को खत्म करता है। शुगर की जिनको भी समस्या है, डायबिटीज की जिनको भी समस्या है, तो शुगर को यह खत्म करता है। विटामिन के की कमी से ही ये ब्लॉकेज होता है, क्लॉटिंग होती है और शुगर की समस्याएं होती हैं। आप बिल्कुल बहुत ध्यान से सुनिए इसको, बहुत ही कमाल की चीज़ है। तो शुगर की जिनको भी समस्या है विटामिन के की कमी से होती है, और विटामिन के जो होता है वो शलगम में भरपूर मात्रा में होता है, तो इसलिए आपको शलगम जरूर खाना चाहिए। ऑस्टियोआर्थराइटिस हो जाता है, हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, शुगर के कारण भी होती है और वैसे भी हो जाती हैं आजकल, वो विटामिन के की कमी से होती हैं हड्डियां कमजोर, और शलगम में बहुत होता है, इसलिए इसको जरूर, शलगम को जरूर खाना चाहिए। हमारे जितने भी घाव हो जाते हैं शरीर में, उनकी हीलिंग बहुत तेजी से करता है। तो शुगर वाले जिनको डायबिटीज होती है उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है कि उनके घाव भरते नहीं है, तो ये घाव भरता है विटामिन के, और ये शलगम में बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, इसलिए शलगम जरूर खाना चाहिए। पीरियड्स की जिनको भी समस्या होती है, पीरियड में फ्लो की समस्या होती है कम ज़्यादा की, या फिर पेन होता है, दर्द होता है, तो उन सारी समस्याओं को, फीमेल्स की इन पीरियड की समस्याओं को ये शलगम दूर करता है, क्योंकि इसमें विटामिन के खूब होता है। और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। आजकल इम्यूनिटी की बहुत जरूरी है, इम्यूनिटी यानी कि रोगों से लड़ने की ताकत अच्छी होना बहुत जरूरी है, और ये विटामिन के की कमी से इम्यूनिटी कम होती है, विटामिन के इसको बढ़ा देगा आपको शलगम खाएंगे तो। अगला जो है इसमें विटामिन ए बहुत अच्छी मात्रा में होता है। एक खास बात बताऊं तो कि vitamin K, vitamin A, vitamin C बादाम में बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन आप सोचिए शलगम में बहुत अच्छी मात्रा में होता है, तो बादाम से भी कितनी ज्यादा फायदेमंद चीज है शलगम, ये बता रहा हूं आपको। तो विटामिन ए इसके अंदर खूब होता है शलगम के अंदर, जितना हमको चाहिए इसका अड़तालीस परसेंट हमको रोज का मिल जाता है। विटामिन ए की कमी से, विटामिन ए की कमी से क्या होता है, विटामिन ए की कमी से क्या होता है, आपको आंखों से दिखना कम हो जाता है, आंखों की कई समस्याएं पैदा हो जाती हैं। हमारे जो फेफड़े हैं, फेफड़ों की समस्या हमने बहुत देखी आजकल तो बहुत चल रही है। फेफड़ों की कमजोरी, फेफड़ों में कोई भी बीमारियां जो हो जाती है विटामिन ए की कमी से होती हैं, और विटामिन ए शलगम में खूब होता है, इसलिए आपको शलगम जरूर खाना चाहिए। हार्ट की जितनी बीमारियां होती है, जनन तंत्र की जितनी बीमारियां होती हैं, वो सारी भी विटामिन ए की कमी से होती है, और विटामिन ए शलगम में बहुत अच्छी मात्रा में होता है, इसलिए आपको शलगम खूब खाना चाहिए।
कैसे खाना आगे बताऊंगा। प्रेग्नेंट जो फीमेल्स हैं जिनको प्रेगनेंसी चल रही है वो भी इसको खा सकती हैं आराम से, ताकि उनके गर्भ में पल रहे शिशु का विकास बहुत अच्छे तरीके से होता है। लेकिन बस इसमें ध्यान रखें कि एलर्जी जिनको है वो ना खाएं, बाकी सभी खा सकते हैं प्रेगनेंसी में इसको। शुगर की समस्या के लिए फिर से बता रहा हूं आपको, जिनको भी डायबिटीज की समस्या उनके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। मॉडर्न मेडिकल साइंस ने पूरी रिसर्च की है इसके ऊपर, ये बताया कि ये लो कार्बोहाइड्रेट डाइट है। डायबिटीज वालों को लो कार्बोहाइड्रेट डाइट लेनी चाहिए। तो लो कार्बोहाइड्रेट में आता है शलगम और हाई फाइबर है इसके अंदर। फाइबर ज्यादा होने से शुगर को कंट्रोल कर लेता है और इसमें फैट भी नहीं होता, बिल्कुल फैट फ्री है, लो फैट है, एकदम फैट फ्री है। और इसका जो ग्लाइसेमिक लोड है वो बहुत कम होता है, केवल दो होता है। इसलिए शुगर वाले लोग जिनको डायबिटीज की बीमारी है वो मजे से इसको खा सकते हैं, कुक करके, बॉईल करके। और अल्कलाइन और होता है, ये हमारी बॉडी को क्षारीय बनाता है। और हमारी जितनी बॉडी क्षारीय भगवान ने बनाई है, प्रकृति ने बनाई है, क्षारीय अगर हमारी बॉडी हो जाती है तो सारी बीमारियां हमारी शरीर की खत्म हो जाती हैं। तो कितना बड़ा काम करता है शलगम, आप खुद सोचिए इसको। विटामिन सी इस शलगम में बहुत अच्छी मात्रा में होता है। विटामिन सी की कमी से हमारी हीलिंग नहीं होती बॉडी की, बार बार हम बीमार पड़ने लग जाते हैं। तो ये विटामिन सी जो होता है शलगम में बहुत अच्छी मात्रा में होता है, तैंतीस परसेंट आपको रोज का मिल जाएगा अगर आप इसको खाते हैं तो। और उससे आपकी हीलिंग होती रहेगी बहुत अच्छे से, बीमार नहीं पड़ेंगे बार बार, इम्यूनिटी आपकी बहुत तगड़ी हो जाएगी, बहुत अच्छी हो जाएगी। हार्ट आपका और ब्रेन आपका जो है, ये दोनों चीजें इनको सही रखने के लिए, फिट रखने के लिए, हेल्दी रखने के लिए भी विटामिन सी बहुत जरूरी है। इनकी कम, विटामिन सी की कमी से ही हार्ट और ब्रेन की समस्याएं भी पैदा हो जाती हैं, ये आपको शायद मालूम नहीं होगा। तो विटामिन सी शल, शलगम में खूब होता है, इसलिए शलगम आप खाएं। एजिंग नहीं होने देता, बुढ़ापा जल्दी से नहीं आने देता है। और बादाम में तो होता ही नहीं विटामिन सी, लेकिन शलगम में होता है, इसलिए शलगम आप जरूर खाएं। कैल्शियम, एक कैल्शियम से भरपूर होता है हमारा शलगम। और कैल्शियम आप सब लोग जानते हैं कि हमारी हड्डियों के लिए और हमारे दांतों के लिए कितना जरूरी है, और साथ ही साथ हमारी मांसपेशियों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। हमारी मांसपेशियां सही तरीके से काम करती रहें सारी, उसके लिए भी कैल्शियम बहुत ज्यादा जरूरी होता है। और एक कैल्शियम का भंडार है शलगम, इसलिए शलगम जरूर खाएं। विटामिन ई बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है इसके लिए। हार्ट की जो क्लॉटिंग हो जाती है, हार्ट की जो धमनियां हैं हमारी, उनमें जो क्लॉट जम जाते हैं उसकी वजह से हार्ट की कई समस्याएं पैदा हो जाती हैं, तो उसको नहीं होने देता है ये विटामिन ई। और ये शलगम में बहुत अच्छी मात्रा में होता है। जिनको भी हृदय रोग है वो जरूर खाना चाहिए उनको विटामिन, उनको शलगम। सूजन जितनी भी होती है, चाहे बाहर के अंगों में और चाहे अंदर के किसी भी अंग में सूजन हो जाए, आपको ये बता दूं एक रिसर्च होती है उसमें पाया गया कि हमारे जितने अंग, अंदर के अंगों में सूजन हो जाती है उससे ही सही सारी बीमारियां पैदा होती हैं। तो ये अंदर की सूजन को सारी खत्म कर देता है। हमारे शरीर के अंगों में जो नंबनेस होती है, सूनापन आ जाता है, उस सूनेपन को ये दूर करता है विटामिन ई। और ये विटामिन ई खूब होता है शलगम में। तो शलगम खाएंगे तो आपका सूनापन भी अंगों का दूर हो जाएगा, सूजन दूर हो जाएगी।
मांसपेशियों की कमजोरी दूर हो जाएगी, इम्यूनिटी भी आपकी बढ़ जाएगी। विटामिन ई इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। तो ऐसी दो तीन चीजें इसके अंदर है जो आपकी इम्यूनिटी बढ़ा देती है। तो जब इम्यूनिटी बढ़ गई तो आपकी सारी बीमारियां खत्म हो गई। विटामिन बी का भी भंडार है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स खूब होता है। तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स क्या करता है, मैं हर वीडियो में बताता हूं आपको। आपकी जो नर्व्स हैं उनकी जितनी भी समस्याएं हैं उसको ये दूर कर देता है। न्यूरो की प्रॉब्लम बोलते हैं, आप सब जानते होंगे इसको। माइग्रेन जो होता है, माइग्रेन आधे सिर की सम, आधे सिर में दर्द जो होता है उसकी समस्या को खत्म कर देता है। पूरे सर में भी दर्द हो उसको खत्म कर देता है। गला खराब रहता है जिन लोगों का उसको सही करता है। स्किन की सारी समस्याएं दूर करता है। पानी इसमें 93% पानी होता है। तो अगर आप इसको लेंगे, शलगम को खाएंगे तो आपको पानी खूब मिलेगा। पानी क्या करता है, हमारे शरीर में जितने भी विषैले तत्व हैं उनको बाहर निकाल देगा ये, और हमारी स्किन को एकदम से फर्स्ट क्लास कर देगा, एकदम से चमकदार बना देगा एकदम। ये सारी बातें तो मॉडर्न मेडिकल साइंस ने कही है शलगम के बारे में। अब शलगम के बारे में ayurveda ने क्या कहा है वो बात आपको मैं बता रहा हूं। कितनी बड़ी बात कही है, वात, पित्त और कफ तीनों को ये बैलेंस कर देता है हमारी बॉडी में शलगम, त्रिदोष को दूर कर देता है। मैं हर वीडियो में बताता हूं आपको कि ऐसी बहुत कम चीजें होती हैं जो कि वात, पित्त, कफ तीनों चीजों, तीनों दोषों को दूर करती हैं, और ये शलगम ये काम करता है। हमारी श्वास श्वसन तंत्र के जितने भी रोग होते हैं, सांस से जुड़े हुए जितने भी रोग होते हैं उनको ये दूर करता है। ब्रोंकाइटिस जो कि हमारी सांस की नली जो गले से लेकर के फेफड़ों तक की होती है, उसके उसके अंदर सूजन आ जाती है, उसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत आती है, उसको ये दूर करता है शलगम। अस्थमा की जिनको समस्या रहती है वो खा सकते हैं इसको, शलगम को। अस्थमा की समस्या को ये ठीक करता है। खांसी की समस्या को बिल्कुल ठीक कर देता है शलगम, बहुत ही कमाल की चीज है, इसलिए शलगम जरूर खाना चाहिए। डायबिटीज की समस्या के लिए फिर से बता दूं, ayurveda में कितनी बड़ी बात लिखी हुई है, आप जरा सोचिएगा, इस बात को ध्यान से सुनिएगा कि सुबह से लेकर के रात तक और रात से लेकर सुबह तक, दोनों पूरे दिन के अंदर, पूरे दिन रात में जितनी भी शुगर होती है आपकी, उसको पूरा ये कंट्रोल करके रखता है। ये बात ayurveda में लिखी हुई है इस शलगम के बारे में। तो जिनको भी 300, 350, 400, 450, 500 शुगर चली जाती है, कंट्रोल ही नहीं आती है, वो शलगम का यूज जरूर करें, उनकी शुगर बिल्कुल कंट्रोल में रहने लग जाती है। पेट की जितनी भी समस्याएं होती हैं, चाहे आपको अपच की समस्या हो गई हो, खाना पचता नहीं हो, उससे कब्ज की समस्या हो गई हो, बवासीर की समस्या रहने लग गई हो, तो ये बिल्कुल ठीक कर देता है उनको शलगम, क्योंकि इसमें रेशा खूब होता है। रेशा को फाइबर कहते हैं इंग्लिश में। रेशा खूब होता है, रेशा होने से ये डाइजेशन को आपको बिल्कुल फिट कर देता है, एकदम फर्स्ट क्लास कर देता है, कोई समस्या आपकी डाइजेशन से रिलेटेड नहीं रहती। हृदय के लिए इसको अमृत कहा गया ayurveda में, क्योंकि ये वसा यानी कोलेस्ट्रॉल और शोथ यानी सूजन को खत्म कर देता है। जो तो जब कोलेस्ट्रॉल और सूजन दोनों खत्म हो जाएगी अंदर से, तो हमारा जो हार्ट है एकदम हेल्दी हो जाता है, एकदम स्वस्थ हो जाता है। तो इसलिए आप शलगम जरूर खाएं जिनको भी हृदय रोग है। शोथ के लिए कहा गया है, शोथ यानी कि सूजन जो आती है बॉडी में भी, भी काम है ना, शोथ निवारक होता है ये। हमारे जैसे उंगलियों में सूजन आ जाती है, हाथ में आ जाती है, पाँव में आ जाती है, कमर में आ जाती है, हमारे पंजों में आ जाती है, टखनों में आ जाती है, जितनी भी सूजन कहीं भी आ जाए और अंदर के अंगों में भी जितनी आ जाती है, उन सारी सूजन को ये खत्म कर देता है शलगम। कैसे करेगा ये आगे बताऊंगा, कैसे फायदा मिलेगा इसका। यूरिन की जितनी भी समस्याएं होती हैं, पेशाब से जितनी जुड़ी हुई समस्याएं, जिसमें कि रुक रुक के पेशाब आने की एक समस्या बहुत ज्यादा होती है, तो उसको ये ठीक करता है, सारी यूरिन की समस्या ठीक कर देता है। हमारे जो मसूड़े होते हैं और हमारे जो दांत होते हैं उनको एकदम स्ट्रांग बना देता है, मजबूत बना देता है और उनको एकदम साफ रखता है ये शलगम। इतना बड़ा काम करता है, सारी प्रॉब्लम्स दांतों की ठीक कर देता है। मोटापे की समस्या को ठीक कर देता है क्योंकि वसा यानी चर्बी को कम करता है और फाइबर इसके अंदर खूब होता है, जिससे कि हमारा पेट हमको भरा हुआ लगता है और पेट भरा हुआ रहने से हमको भूख ज्यादा नहीं लगती और हम बार बार ज्यादा नहीं खाते तो हमारा वजन नहीं बढ़ता। तो ये तो सारे फायदे हो गए जो कि ayurveda और मॉडर्न मेडिकल साइंस ने बताए हैं। अब ये फायदे आपको शलगम के मिलेंगे कैसे, बहुत ध्यान से सुन लीजिएगा। शलगम को आप बॉईल करके खाएं, डायबिटीज वाले खास करके इसको बॉईल करके खाएं या थोड़ा सा इसको रोस्ट कर लीजिए, आप इसको तेल में रोस्ट कर लीजिए थोड़ा सा और फिर इसको खाएं, तो सबसे ज्यादा फायदे इसके आपको शलगम के मिल जाते हैं। और जो लोग कच्चा खाना चाहते हैं, जिनको डायबिटीज की समस्या नहीं, वो कच्चा भी खा सकते हैं। इसको सलाद में कच्चा खाएं, जैसे चुकंदर वगैरह खाते हैं आप, वैसे ही इसको सलाद में काट करके कच्चा खा सकते हैं। तो ये सारे फायदे आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा इसको पानी में उबाल करके इसका काढ़ा भी बना सकते हैं और वो काढ़ा पी भी सकते हैं। उस काढ़े को पीने से भी सारे फायदे मिल जाते हैं। और जो पानी वो जो उबाला है इसका, उस पानी में आप अपनी उंगलियों को या जो भी आपके अंग हैं उनको डुबो के रख सकते हैं, तो जितनी भी सूजन उनमें से वो बाहर निकल जाती है। तो ये सारे फायदे आपको शलगम के इस तरह से मिल जाते हैं। एक चीज आप ध्यान रख लेना, जो भी जिनको भी इचिंग की समस्या हो, खुजली रहती हो या कोई भी एलर्जी किसी भी तरह की हो, या शलगम को खाने से कोई एलर्जी हो जाती है तो वो नहीं लें।
जिनको भी पथरी की समस्या है या यूरिक एसिड की समस्या रहती है वो भी शलगम नहीं खाएं।
बाकी सभी लोग इस शलगम को अच्छी तरह से खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सारे थे शलगम के फायदे। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।